आज के समय एक Ecommerce Business बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। बस आपको कुछ स्टेप फॉलो करने होंगे, जो कि आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। टोटल छह स्टेप होंगे, एक एक करके बताऊंगा, ध्यान से सुनना और उसको फॉलो करना तो आप भी एक Ecommerce Business शुरू कर पाओगे। मैं कौन हूँ? मेरा नाम है प्रकाश। पिछले तीन साल से मैंने बहुत सारे Ecommerce Business के साथ काम किया है, उनके ब्रांड को बिल्ड करने में मैंने उनकी मदद की है और वहाँ से मैंने जो सीखा है, जो उनको सिखाया है, वो सारी चीज़ें आज की वीडियो में आपको शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले स्टेप जो है वो है वन मास्टर प्रोडक्ट। जब आप Ecommerce Business शुरू करोगे तो आपके पास एक मास्टर प्रोडक्ट होना ही चाहिए। कुछ एग्जांपल देके आपको मैं समझाता हूँ। मान के चलो आपका हेलमेट का बिजनेस है और आपके पास दस तरीके के हेलमेट है, लेकिन आपके पास एक ऐसा हेलमेट होना चाहिए जो कि आपका मास्टर प्रोडक्ट हो, जो कि दिखने में बहुत अच्छा लगे, उसमें वाईफाई कनेक्टिविटी भी हो जाए, कलर वगैरह भी ऑसम हो और मार्केट में जितने फीचर है वो सारे फीचर आपके हेलमेट में एड ऑन हो। और आप क्या करोगे, आपका जो मास्टर प्रोडक्ट है उसकी आप मार्केटिंग करोगे और उसको देख के लोग आपके वेबसाइट पर आएंगे। फिर अगर उनको लगे कि नहीं यार ये तो मेरे बजट के बाहर है, तो आपके जो अलग प्रोडक्ट है वो सारे प्रोडक्ट वो बाय करेंगे। तो इसीलिए आपके पास एक मास्टर प्रोडक्ट होना चाहिए जिसकी आप मार्केटिंग करो और उस प्रोडक्ट से लोग आपके ब्रांड को पहचाने। कुछ एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, जैसे कि ब्लू आइसलैंड करके एक वेबसाइट है, उनके पास उनका एक मास्टर प्रोडक्ट है जो कि है सन ब्लॉकिंग जैकेट, यानी वो अगर जैकेट पहन के अगर धूप में जाएंगे तो उनकी बॉडी को धूप से प्रोटेक्ट करता है। ये उनका मास्टर प्रोडक्ट है और वो इसी की मार्केटिंग करते हैं। और जब आप बाय करने के लिए उनकी वेबसाइट में जाओगे वो प्रोडक्ट तो दिखेगा, लेकिन जैसे आप होम पेज में जाओगे तो उनके और सारे प्रोडक्ट दिखेंगे जिनकी वो मार्केटिंग नहीं करते हैं। उनका एक मास्टर प्रोडक्ट है, उसी की मार्केटिंग करते हैं और उसको देख के लोग उनकी वेबसाइट में आते हैं और उनके बाकी प्रोडक्ट को बाय करते हैं। सेम जो स्ट्रेटेजी है हर ब्रांड अपनाती है। जैसे कि मैं नाइकी का एग्जांपल देता हूँ। नाइकी क्या करता है, हमेशा अपने शूज की मार्केटिंग करता है और आप अगर उनके ऑनलाइन वेबसाइट में जाओगे तो देखोगे उसके बाद आपको बहुत सारे उनके प्रोडक्ट दिखेंगे। या फिर उनके अगर ऑफलाइन स्टोर में भी जाओगे शूज लेने तो आप शूज तो लोगे, लेकिन देखोगे वहाँ पे शॉक्स रखा हुआ है, साइकिलिंग के लिए अलग प्रोडक्ट रखा है, बहुत सारा प्रोडक्ट आपको मिल जाएगा। तो हर ब्रांड ऐसा ही करता है, एक मास्टर प्रोडक्ट वो रखता है, उसकी वो मार्केटिंग करता है और उसी से उनका जो बाकी प्रोडक्ट है वो भी बिकता है। तो इसलिए एक मास्टर प्रोडक्ट आपको सबसे पहले ढूंढना पड़ेगा। सेकंड है बिल्ड अ अट्रैक्टिव प्रोडक्ट। अब आपको मैं यहाँ पे दो वेबसाइट दिखाता हूँ। अब आप बताओ कि कौन सा वेबसाइट ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। ऑफ कोर्स सेकंड वाला ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। इसके पीछे रीज़न ये है इसकी डिज़ाइन, इसके लोगों के डिज़ाइन। अगर आपकी वेबसाइट अगर अच्छी दिखेगी तो लोग आपके ऊपर ट्रस्ट करेंगे और इसीलिए आपको अपनी जो वेबसाइट है उसकी डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा अच्छी रखनी पड़ेगी और उसके लिए आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे पहला है लोगो। जो लोगो है वो सिंपल होना चाहिए। जैसे कि मैं मिंत्रा का बात करूँ या फिर मैं फ्लिपकार्ट का बोलूँ या फिर अमेजन का बोलूँ, जितने भी लोगो है आप देखोगे बहुत ही ज़्यादा क्लीन है और दिखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है। तो आपको ऐसे लोगो अपनी वेबसाइट के लिए बनाना पड़ेगा। सेकंड है कलर। आप जब भी कलर चूज करोगे तो आपको ये ध्यान में रखना है कि तीन से ज्यादा कलर आपको ऐड नहीं करना है अपने वेबसाइट में। अगर आप मल्टीपल अगर कलर रखोगे तो वेबसाइट दिखने में अच्छा नहीं दिखता, तो इस चीज का भी आपको ध्यान देना है। थर्ड है हाई क्वालिटी प्रोडक्ट, यानी आप जितने प्रोडक्ट अपनी वेबसाइट में डालोगे उसकी जो इमेजेस है उसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। अगर इमेजेस की क्वालिटी अच्छी होगी तो बिकने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। देन है अपने वेबसाइट में सर्च फीचर। आपको सर्च फीचर ऐड करना है ताकि लोग सर्च करके अपने प्रोडक्ट को वो ढूंढ सके।
उसके साथ साथ आपको कस्टमर सपोर्ट का भी सेक्शन देना पड़ेगा। अगर कस्टमर सपोर्ट का सेक्शन दोगे तो लोग ट्रस्ट करेंगे नहीं अगर मैं कॉल करूंगा अगर कोई इशू आता है तो वहां से कोई उठाएगा। तो कस्टमर सपोर्ट का भी आपको एक सेक्शन देना ही पड़ेगा जो कि दिखे कि आपकी वेबसाइट में लिखा हुआ है कस्टमर सपोर्ट, तो ही लोग उसको देखेंगे और आपकी वेबसाइट के ऊपर ट्रस्ट करेंगे। देन है प्रोडक्ट रिव्यू। आपको प्रोडक्ट रिव्यू भी उसमें ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि आज के टाइम जब भी लोग प्रोडक्ट बाय करते हैं तो उससे पहले रिव्यू देखते हैं। अगर आपके कस्टमर का अच्छे रिव्यू दिए हैं तो डेफिनेटली आपका प्रोडक्ट अच्छा बिकेगा। तो देखो स्टार्टिंग में ये चीज़ें आपको ध्यान में देना है। और एक चीज़ आप ध्यान रखना कि मतलब ना जब भी कोई Ecommerce Business स्टार्ट करता है ना, वो सबसे पहले सोचता है कि यार हर चीज़ मैं परफेक्ट करूँ, जो कि पॉसिबल नहीं होता। अगर आप बहुत ज़्यादा सोचोगे तो हो सकता है कि आप शुरू ही ना करो। इसलिए जब भी आप Ecommerce Business शुरू करोगे, आपके पास जितना बजट है, जितना आप एफर्ट लगा सकते हो उतना लगाओ। स्टार्टिंग में उतना लगाओगे ना, जब चीज़ें चालू हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली आपको नॉलेज मिलते जाएगी कि मुझे और क्या ऐड करना चाहिए, मैं और क्या सर्विसेज के साथ प्रोवाइड करवा सकता हूँ, मेरा कौन सा प्रोडक्ट ज़्यादा बिक रहा है, उसका डिस्क्रिप्शन कैसा था, अच्छा ऐसा डिस्क्रिप्शन मैं सबकी डाल दूंगा तो सारे प्रोडक्ट अच्छे बिकेंगे। तो बिजनेस एक बार आप स्टार्ट करोगे तो ऑटोमेटिकली आपको नॉलेज मिलेगा। अगर आप सिर्फ सोचते रहोगे ना तो फिर पॉसिबल ही नहीं है बिजनेस स्टार्ट करना। तो आप वही करना। और साथ ही साथ देखो बहुत सारे वीडियो आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा, मेरे चैनल में बहुत सारे वीडियोस है Ecommerce से रिलेटेड, तो वो सारी वीडियोस भी आप देखोगे ना तो बहुत अच्छा बिजनेस शुरू कर सकते हो। कैसे आपको बेचना है, अपनी वेबसाइट में ट्रैफिक कैसे लाना है, मार्केटिंग कैसे करनी है, बहुत सारे वीडियो पहले से मैंने डाल के रखा है, बहुत सारे वीडियो आने भी वाला है। तो उसके लिए आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि जो वीडियोस आए आप वो सारे वीडियोस देखो और आपके बिजनेस में हेल्प हो। और फ्यूचर में भी बहुत सारे वीडियोस आने वाली है, तो वो वीडियो भी आप देखना। और अभी चलो इस वीडियो को आगे करते हैं। थर्ड पॉइंट है sell high ticket product. High ticket का मतलब होता है कि महंगा प्रोडक्ट। आपको अपने वेबसाइट पे महंगा प्रोडक्ट और हाई क्वालिटी प्रोडक्ट रखना पड़ेगा। अब देखो मैंने ना अपने एक्सपीरियंस के साथ ना बहुत सारे बिजनेस को खत्म होते हुए देखा है। उसका मेन ना दो रीजन होता है। सबसे पहला होता है कि उनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा लो होती है, मतलब प्रोडक्ट की क्वालिटी लो होती है, और सेकंड होता है कि उनका रिटर्न बहुत ज़्यादा आता है। तो ये दो चीज़ें ना एक Ecommerce Business को बिल्कुल खत्म कर देता है। जब भी कोई new person Ecommerce Business में घुसता है ना, उसके अंदर ना तीन माइंडसेट देखा जाता है। सबसे पहला, मैं मार्केट में सबसे प्रोडक्ट बेचूंगा। सेकेंड, मैं मार्केट में सबको प्रोडक्ट बेचूंगा। और थर्ड, मैं सबके लिए प्रोडक्ट रखूंगा। और इसीलिए उनके जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है वो काफी ज्यादा लो हो जाता है और रिटर्न जो है बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, जो कि इस बिजनेस को खत्म करके रख देता है। इसके जगह आपके माइंड में ये तीन चीजें होनी चाहिए। फर्स्ट, मैं मार्केट में सबसे अच्छा प्रोडक्ट सेल करूंगा। सेकंड, मैं स्पेसिफिक ऑडियंस को ही प्रोडक्ट सेल करूंगा। और थर्ड, मेरा एक ही मास्टर प्रोडक्ट होगा और बाकी प्रोडक्ट उससे सिमिलर होगा। ये तीन माइंडसेट अगर आप रखोगे तो स्टार्टिंग से ही आप बहुत अच्छा बिजनेस बिल्ड कर पाओगे। क्योंकि देखो स्टार्टिंग में ही आप जितने स्पेसिफिक हो जाओगे ना, उतना प्रोडक्ट आप कब बनाओगे उतनी प्रोडक्ट की क्वालिटी बढ़ेगी और उसके साथ साथ आपको ऑडियंस भी वैसे ही क्वालिटी वाली मिलेगी जो कि आपके प्रोडक्ट को पसंद करे। स्टार्टिंग में सोच के बैठो कि यार मेरे को सबको बेचना है, प्रोडक्ट की क्वालिटी खराब कर दोगे, प्रोडक्ट बहुत ज्यादा बनाना पड़ेगा, बहुत सारी कैटेगरी आपको ऐड करना पड़ेगा, तो बहुत ज्यादा कंजट हो जाता है, इवन आप उसको मैनेज भी नहीं कर पाओगे। तो स्टार्टिंग में ही आपको प्रोडक्ट स्पेसिफिक हो जाना है और कुछ ही प्रोडक्ट में आपको काम करना है। फोर्थ नंबर है हायरिंग।
जब आप Ecommerce Business शुरू करोगे तो आपको ऐसे पांच लोगों की नीड होगी, तो आपको ऐसे पांच लोगों की हायरिंग करनी है। सबसे पहला है वेब डेवलपर या फिर आप डिजाइनर भी बोल सकते हो। जब आप Ecommerce Business शुरू करोगे तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि आपके पास एक वेबसाइट हो और वेबसाइट बनाने के लिए आपको एक अच्छा डेवलपर हायर करना पड़ेगा। अब देखो आपके पास दो चॉइस है, एक तो कि आप डेवलपर हायर करो अपना ऑफिस में बैठा और उसको आप मंथली सैलरी दो, या फिर आप फ्रीलांसर को पकड़ो, उसको प्रोजेक्ट दो, वो बना के प्रोजेक्ट दे देगा, आपको बस उसको पैसा दे देना है। तो अगर आपके पास अगर बजट कम है तो स्टार्टिंग से मैं प्रीफर करता हूँ कि आप एक फ्रीलांसर पकड़ो और उसको पैसे दो, वो आपका प्रोजेक्ट बना के दे देगा। और जब आपकी इनकम अच्छी होने लगे उसके बाद आप फुल टाइम एक डेवलपर हायर कर सकते हो, लेकिन एक डेवलपर तो आपको हायर करना ही पड़ेगा। सेकंड हायरिंग आपको होना चाहिए कस्टमर सर्विस रिप्रेजेंटेटिव, यानी एक बंदा आपको हायर करना है जो कि फोन लेके बैठे रहे, यानी आपके कस्टमर को अगर कोई इशू आ रहा है वो कॉल करे तो कोई हो जो कॉल उठा के बात करे और उनकी जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करे। उसके देखो बहुत सारे फायदे हैं, एक तो लोग आपके पास ट्रस्ट करेंगे, प्लस आपको फीडबैक मिलेगा, फीडबैक मिलेगा तो आपको समझ आएगा कि बिजनेस में गड़बड़ी कहाँ हो रहा है, फिर उसको आप इंप्लीमेंट करोगे तो आपका बिजनेस धीरे धीरे अच्छा बनेगा। तो एक बंदा तो आपको हायर करना पड़ेगा जो फोन के पीछे बैठा हो। अगर आपके पास ज्यादा काम नहीं है तो स्टार्टिंग में ये काम आप ही करो तो ज्यादा बेटर होगा। फोर्थ हायरिंग आपका होना चाहिए इन्वेंट्री मैनेजर। आपको आपके इन्वेंट्री के लेवल को चेक करने के लिए एक पर्सन हायरिंग करना ही पड़ेगा जो कि ये देखे कि आपके पास कितना स्टॉक है, अगर स्टॉक नहीं है तो उसको फुलफिल करे, तो एक पर्सन आपको इसके लिए हायर करना ही पड़ेगा। फोर्थ हायरिंग होगी फोटोग्राफर की। एक फोटोग्राफर जो कि बहुत अच्छे से आपके प्रोडक्ट की इमेजेस खींचे ताकि आप उसको अपने वेबसाइट में आप अपलोड कर सको। और फिफ्थ हायरिंग आपकी होनी चाहिए एक डिजिटल मार्केटर। देखो आपके बिजनेस में एक डिजिटल मार्केटिंग एकदम रिक्वायर्ड है। डिजिटल मार्केटर क्या करता है, आपके प्रोडक्ट की मार्केटिंग करता है, उसके साथ साथ आपके जो डेटा है उसको रीड करेगा, कंटेंट क्रिएशन में आपकी मदद करेगा, मतलब जितने भी डिजिटल मार्केटिंग होगा वो सब चीज वो बंदा करेगा। लेकिन आपको एक चीज ध्यान में रखना है, जब भी आप एक डिजिटल मार्केटर को हायर करो तो ये चीज ध्यान में रखो कि वो ना फ्रेशर नहीं होना चाहिए, कम से कम तीन से चार साल का उसके पास एक्सपीरियंस रहना चाहिए, और अगर वो सेम फील्ड में है तो वो बहुत बेहतरीन है, क्योंकि देखो ये डिजिटल मार्केटर ही है जो आपको पूरा का पूरा बिजनेस लेके देगा, इसलिए आपको एकदम स्पेसिफिक एक अच्छा बंदा चूज करना ही पड़ेगा, क्योंकि देखो वही फेसबुक एड्स रन करेगा, वही आपका गूगल एड्स रन करेगा, जितने भी एड्स होंगे वही रन करेगा और वही से आपका जितना ऑर्डर है आएगा। स्टार्टिंग में ही आप हायर कर लो या फिर आप अगर डिजिटल मार्केटिंग सीख सकते हो तो सीखो भी और हायर भी कर लो, तो बहुत अच्छे से आप समझ पाओगे कि आपका जो एग्जीक्यूटिव है वो कैसा काम कर रहा है, यानी जो डिजिटल मार्केटर है वो कैसा काम कर रहा है। इवन देखो उसके ऊपर हमारे पास एक कोर्स भी है, गूगल एड्स का हमारे पास कोर्स है, फेसबुक एड्स का हमारे पास कोर्स है। फिलहाल तो हम गूगल एड्स में ट्वेंटी परसेंट ऑफ भी दे रहे हैं, उसमें हमने पूरा डिटेल में जीरो से बताया हुआ है कि कैसे गूगल एड्स आप रन कर सकते हो। बेसिकली ये जो गूगल एड्स का कोर्स है वो मैंने ऐसे लोगों के लिए बनाया है जिसको गूगल एड्स बिल्कुल भी नहीं आता, जो एकदम जीरो से सीख सकता है, जिसको नहीं पता गूगल एड्स क्या है वो भी सीख सकता है। तो ऐसा मैंने इस कोर्स को डिजाइन किया है जिसमें अभी ट्वेंटी परसेंट ऑफ भी चल रहा है, तो वो कोर्स जाके आप बाय कर सकते हो। लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे भी दूंगा, क्योंकि देखो Ecommerce Business आप अगर शुरू करोगे तो आपके पास ऑनलाइन मार्केटिंग का नॉलेज होना ही चाहिए और वो आपको एक्वायर करना ही पड़ेगा। अगर आप एक्वायर नहीं करोगे तो आप बिजनेस नहीं कर सकते हो और ये सत्य है। फिफ्थ नंबर है पेमेंट गेटवे।
जब आप Ecommerce Business शुरू करोगे तो आपके वेबसाइट में एक पेमेंट गेटवे इंटीग्रेट करना पड़ेगा जो कि आपके कस्टमर से पेमेंट लेके आपके बैंक अकाउंट में डालेगा। इंडिया में बहुत सारे पेमेंट गेटवे सर्विस है जो ये सर्विसेज प्रोवाइड करती है, लेकिन जब भी आप पेमेंट गेटवे के लिए कोई सर्विस चूज करोगे तो कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ता है। पहला है कमीशन। जब भी आप पेमेंट गेटवे चूज करोगे तो सबसे पहले आपको ये ध्यान में रखना है कि पर ट्रांजेक्शन का वो प्लेटफॉर्म कमीशन कितना ले रहा है। नॉर्मली जो कमीशन होता है वो एक परसेंट से पाँच परसेंट के बीच में होता है, यानी अगर आपका कस्टमर अगर आपको सौ रुपये पे करता है तो उसका पाँच परसेंट यानी कि पाँच रुपए वो पेमेंट गेटवे रख लेगा। लेकिन बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म है जो कि वन पॉइंट भी लेते हैं, बहुत सारे प्लेटफॉर्म है जो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट भी लेते हैं और बहुत सारे प्लेटफॉर्म तो फ्री भी मिल जाते हैं। तो आपको सबसे पहले ये ढूंढना पड़ेगा। सेकंड चीज ध्यान में रखना है वो है settlement time. Settlement time basically क्या होता है, जब कोई पेमेंट गेटवे कस्टमर से पैसा लेता है तो कितने दिन में वो पैसे को आपके अकाउंट में डालता है। कुछ कुछ प्लेटफॉर्म है जो कि सेम डे भी दे देता है, कुछ प्लेटफॉर्म है जो कि दो दिन बाद भी देता है, कुछ प्लेटफॉर्म चार दिन भी लगाता है। तो वो चीजें भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। थर्ड आपको ध्यान में रखना है कस्टमर सर्विस, यानी आपका कभी अगर पैसा फंसता है, कुछ इशू आता है तो क्या वो प्लेटफॉर्म वाले आपको सपोर्ट देंगे, अगर सपोर्ट देंगे तो वो कितने अच्छे हैं, कितने अच्छे इन द सेंस कि उनकी सर्विसेज कितनी अच्छी है, ये चीजें भी आपको ध्यान में रखना है। इवन देखो इसके ऊपर मैंने दो वीडियो पहले भी बनाया है जहाँ पे मैंने पूरे डिटेल में बात किया है कि इंडिया में कौन कौन से पेमेंट गेटवे है और कौन सा पेमेंट गेटवे सबसे अच्छा है। तो उससे रिलेटेड दो वीडियोस मैंने पहले से फुल डिटेल के साथ बनाया हुआ है, तो वो वीडियोस जाके आप देख सकते हो। जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो ये वीडियो खत्म होने के बाद वो वीडियो आप देख लेना। सिक्स है शिपिंग पार्टनर। देखो अक्सर ना ये देखा गया है कि प्रोडक्ट डिलीवरी जितना ज़्यादा स्लो होता है उतना ही कैंसिलेशन के परसेंटेज बढ़ते हैं। तो इसीलिए आपको ये ध्यान में रखना है कि आपका जो प्रोडक्ट है वो आपके कस्टमर तक अच्छे से और सही टाइम में जाए, जिससे जो कैंसिलेशन के परसेंटेज है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाए। इसमें कुछ चीज़ें आपको और ध्यान में रखना पड़ता है कि देखो हर सर्विस ना हर सिटी में अच्छे नहीं होता। जैसे कि डिलीवरी नाम की एक सर्विस है वो मुंबई में बहुत अच्छा सर्विस प्रोवाइड करवाता है, लेकिन मैं रहता हूँ रायपुर में, यहाँ पे उसकी जो सर्विसेज है बहुत ज़्यादा घटिया है। तो आपको ये ध्यान देना है कि आपका जहाँ सबसे ज़्यादा कस्टमर है, यानी जिस सिटी में आपका ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बिक रहा है उस सिटी में कौन सा कुरियर पार्टनर अच्छा है और वही कुरियर पार्टनर आप अपनी सिटी के लिए चूज करना, ताकि आपसे जब प्रोडक्ट जाए तो आपके कस्टमर को सही सलामत और ऑन टाइम मिल जाए। तो ये कुछ स्टेप है जो आपको फॉलो करने हैं, अगर आप करोगे तो आप सक्सेसफुल Ecommerce Business शुरू कर पाओगे। इवन देखो बहुत लोगों के पास ना बजट भी नहीं होता कि वो Ecommerce Business शुरू कर पाए और यहाँ पे वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि वहाँ पे उनको खुद का Ecommerce Business शुरू करना चाहिए या फिर मार्केट प्लेस में बेचना चाहिए, यानी कि अमेजन में बेचना चाहिए या फिर खुद की वेबसाइट बना के बेचना चाहिए। तो उसके ऊपर मैंने फुल डिटेल में वीडियो बनाया है जो आपको एंड स्क्रीन में दिख रहा है। ये वीडियो एक बार आप देख लो, यहाँ पे आपको इतना नॉलेज मिलेगा ना कि आप इजीली समझ जाओगे कि आपको खुद की वेबसाइट बनाना है या फिर अमेजन में प्रोडक्ट सेल करना है। तो ये वीडियो देखना बहुत इंटरेस्टिंग है और मिलेंगे हम एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। बाय, टेक केयर।